वरुण, मॉर्निंग, अहम ट्रिगर्स हम्म। और खबरों के दम पर कहाँ एक्शन दिखेगा? अब तो काम भी बढ़ने वाला है, आज से रिजल्ट सीजन की शुरुआत हो रही है।
डेफिनेटली मैं शुरुआत इसके साथ ही करना चाहता था। मॉर्निंग नेहा कि TCS के नतीजे आज से शुरू हो जाएंगे, तो नतीजों का सीजन का आगाज हो चुका है, तो यहाँ पे आपकी सबसे इंपॉर्टेंट नजर रखनी है। इसके अलावा कुछ Stock स्पेसिफिक एक्शन है जिसमें ट्रिगर्स में तो हैटसन एग्रो राइट इशू आज से खुलने वाला है, 9 जनवरी तक, उन्नीस दिसंबर से खुला था, माफ कीजिएगा, बंद होने वाला है और प्राइस जो है इसकी चार सौ उन्नीस रुपए की है। फेडरल मोगल का ओपन ऑफर आज से खुलने वाला है, आज खुलेगा, तेईस तारीख तक ये खुला रहने वाला है और इसकी प्राइस बैंड जो है, प्राइस जो है टू नाइन्टी सिक्स रुपीज के आसपास है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट इवेंट है US India US trade policy forum, यहाँ पे पीयूष गोयल जी जो है वो ऑफिशियल विजिट करेंगे न्यूयॉर्क और वॉशिंगटन डीसी की और इसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं, तो यहाँ पे आप नजर रखिएगा। क्वार्टरली अपडेट काफी सारे आए हैं जिसमें ज्वेलरी stocks यहाँ पे आपको नजर रखना है क्योंकि Titan के क्वार्टरली अपडेट आए हैं जिसमें अक्टूबर दिसंबर में यानी कि क्यू थ्री में कुल बिक्री जो है उसमें स्टैंड अलोन बेसिस पे बारह परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी हुई है और सभी कैटेगरी में डबल डिजिट सेल्स ग्रोथ जो है वो इस कंपनी ने दर्ज की है। ज्वेलरी सेगमेंट में अगर आप देखेंगे तो ग्यारह परसेंट, वॉचेस में करीब चौदह परसेंट के आसपास की, आईवेयर में करीब दस परसेंट के आसपास की ग्रोथ जो है वो इस कंपनी ने दर्ज की है और करीब करीब एक सौ ग्यारह नए स्टोर्स खोले हैं। कल्याण ज्वेलर्स <clears throat> यहाँ पे इस क्वार्टर में तेरह परसेंट के आसपास की ग्रोथ इस कंपनी ने दर्ज की है। त्योहारी सीजन का कंपनी के आय में त्योहारी सीजन का फायदा जो है वो इस कंपनी को मिला। मिडिल ईस्ट में भी कंपनी की जो ओवरऑल ग्रोथ है वो काफी अच्छी रही है और कंपनी ने पांच नए शोरूम जो है वो खोले, ये अपडेट इन्होंने दिया है। Tata Steel प्रोडक्शन नंबर्स अगर आप देखेंगे तो टोटल स्टील प्रोडक्शन जो है इंडिया में थ्री पॉइंट नाइन परसेंट बढ़ा है, यूरोप में गिरा है ट्वेल्व पॉइंट फोर फाइव परसेंट और थाईलैंड में भी करीब फिफ्टीन परसेंट के आसपास की गिरावट है। डिलीवरी वॉल्यूम्स अगर आप देखेंगे तो इंडिया में सात परसेंट बढ़े हैं, लेकिन यूरोप और थाईलैंड में गिरे हैं, खासकर यूरोप में नौ परसेंट के आसपास की गिरावट है। Tata Steel लॉन्ग प्रोडक्ट्स यहाँ पे डायरेक्ट रिड्यूस आयरन जो है उसमें वन परसेंट के आसपास की गिरावट है। क्रूड स्टील प्रोडक्शन में करीब तैंतीस परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी देखने मिली। प्रोडक्शन की बात कर रहा हूँ। सेल्स में अगर आप देखेंगे क्रूड स्टील प्रोडक्शन करीब अठारह परसेंट बढ़ा है और डायरेक्ट रिड्यूस आयरन भी ग्यारह परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी दर्ज की है। बंधन बैंक इसने भी अपना क्वार्टरली अपडेट दिया है। दिसंबर तक लोन्स एंड एडवांसेस जो है उसमें चौदह परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी है। डिपॉजिट्स में इक्कीस परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी आई है, लेकिन कासा डिपॉजिट्स तीन परसेंट घट के आए हैं। <coughs> माफ कीजिएगा। Bajaj Finserv, Bajaj Allianz life insurance का इन्होंने अपडेट दिया है। पिछला अपडेट जो था वो जनरल इंश्योरेंस का था और टोटल प्रीमियम जो है करीब नौ सौ अट्ठाईस करोड़ के आसपास निकल के आया है दिसंबर महीने का। वहीं नेशनल फर्टिलाइजर कंपनी ने अप्रैल दिसंबर में सत्ताईस परसेंट के बढ़त के साथ करीब 49.71 लाख मिलियन टन के आसपास के रिकॉर्ड फर्टिलाइजर बिक्री जो है वो दर्ज की है। इसके अलावा खबरों में एशियन पेंट्स है, यहाँ पे कंपनी अपने नए मैन्युफैक्चरिंग प्लांट में करीब दो हज़ार करोड़ रुपए के आसपास का निवेश करने वाली है। मध्य प्रदेश में ये मैन्युफैक्चरिंग प्लांट जो है वो बनाएगी और ल्यूपिन इस कंपनी को ब्लैडर प्रॉब्लम से जुड़ी हुई एक दवा है जिसके लिए यूएसएफडीए से मंजूरी मिल चुकी है।
चलिए, तो ये वो खबरें हैं जिनके दम पर चुनिंदा stocks और सेक्टर्स में दिखेगा action. Varun, thank you so much वो पूरी डिटेल रखने के लिए।